नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आचार्य चाणक्य के बारे में आपको बताने की जरूरत नहीं है कि वो कितने महान ज्ञानी थे। उनकी नीतियों में इतनी शक्ति है कि वो किसी भी आम इंसान को कामयाब बना सकती है। चाणक्य की नीतियों को अगर आप अच्छी तरह से अपने जीवन में उतारते हैं तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। आज हम आपको आचार्य चाणक्य जी ने बताई हुई ऐसी बातों के बारे में बताएंगे जो आपको सुबह उठने के बाद नहीं देखनी चाहिए। दोस्तों, चाणक्य के अनुसार मनुष्य को ब्रह्म मुहूर्त पर जागना चाहिए। जिस घर के लोग देर तक सोते हैं, ऐसे घर से देवी लक्ष्मी चली जाती है और ऐसे घरों में रहने वाले लोग कभी अमीर नहीं बन सकते। साथ ही जिस घर की महिलाएं देर तक सोती है, प्रातःकाल में घर की सफाई नहीं करती, ऐसे घर में देवी लक्ष्मी कभी प्रवेश नहीं करती। देर तक सोना आलस की निशानी है। सूर्योदय से पहले जागने के बाद देवी देवताओं की कृपा प्राप्त होती है और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो ये सेहत के लिए भी अच्छा होता है। देर रात तक जागना भी हमारी सेहत के लिए सही नहीं होता। इससे हमें कई मानसिक बीमारियां होती है। दोस्तों, हर सुबह एक व्यक्ति के लिए नया सवेरा लेकर आती है। अगर दिन की शुरुआत अच्छी हो तो पूरा दिन अच्छा जाता है, लेकिन अगर दिन की शुरुआत में ही आप अशुभ चीज़ों का दर्शन करते हैं तो इसका असर आपके पूरे दिन पर पड़ता है और दिन भर आपका काम में मन नहीं लगता। हमारे शास्त्रों में कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताया गया है, अगर आप इन चीज़ों को सुबह जागने के बाद देखते हैं तो आपके लिए ये बिल्कुल भी ठीक नहीं होता। तो आइए जानते हैं कौन सी है वो चीज़ें जो हमें सुबह उठने के बाद नहीं देखनी चाहिए। लेकिन इससे पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब अवश्य करें और दोस्तों इस वीडियो को लाइक अवश्य करें, क्योंकि आप बाद में भूल जाते हैं। तो आइए जानते हैं कौन सी वो चीज़ें। पहली है चरित्रहीन स्त्री। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार मनुष्य को सुबह उठने के बाद किसी भी चरित्रहीन औरत को नहीं देखना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि सुबह उठने के पश्चात किसी चरित्रहीन व्यक्ति का मुंह देखना अशुभ होता है। अगर दिन की शुरुआत में ही ऐसे व्यक्ति का मुंह देख लेते हैं तो पूरा दिन खराब जाता है। साथ ही ऐसी स्त्री को देखने से काम भाव जागृत हो जाता है और व्यक्ति का दिन भर काम में मन नहीं लगता। सुबह उठने के बाद माता पिता एवं भगवान के दर्शन करने चाहिए, जिससे पूरा दिन आपका मन प्रसन्न रहेगा और काम में भी मन लगेगा। दूसरी चीज है आईना। यह बात वैज्ञानिकों ने भी मानी है कि सुबह उठने के तुरंत बाद आईना नहीं देखना चाहिए। इससे आपके मन पर नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव पड़ता है। शास्त्रों के अनुसार सुबह उठते ही टूटे हुए आईने में अपनी शक्ल भूल से भी नहीं देखनी चाहिए। टूटा हुआ आईना घर में होना ही नहीं चाहिए। ये घर में नकारात्मकता को बढ़ाता है, इसलिए घर में टूटा आईना है तो उसे तुरंत फेंक दे, नहीं तो ये आपको गरीब बनाकर रख देगा। तीसरा है झूठ बोलने वाला व्यक्ति। दोस्तों, सुबह उठने के बाद किसी झूठे व्यक्ति की शक्ल भी नहीं देखनी चाहिए। अगर आपकी दिन की शुरुआत ही किसी झूठे व्यक्ति की झूठी बातों से होती है तो आपका दिन अच्छा थोड़े ही जाएगा। इसलिए सुबह सुबह किसी झूठे व्यक्ति की शक्ल नहीं देखनी चाहिए और ना ही ऐसे व्यक्ति के साथ बहस करनी चाहिए। चौथी है हिंसक तस्वीरें। वास्तुशास्त्र के अनुसार सुबह उठने के तुरंत बाद हिंसक तस्वीरें नहीं देखनी चाहिए। ऐसी तस्वीरें अपने बेडरूम में भी नहीं लगानी चाहिए। साथ ही हिंसक पशुओं की तस्वीरें भी ना लगाए। ऐसी तस्वीरों से व्यक्ति के अंदर तामसिक गुणों का विकास होता है। इससे व्यक्ति क्रोधी बनने लगता है और घर परिवार में झगड़े बढ़ते हैं। इसलिए घर में हिंसक तस्वीरें ना लगाएं और सुबह सुबह इनका दर्शन भी ना करें। गंदगी। दोस्तों, सुबह उठने के बाद उल्टी चप्पल, मकड़ी का जाला या घर की गंदगी नहीं देखनी चाहिए। इन चीजों को देखने से आपकी सेहत पर असर पड़ता है। मकड़ी के जाले बहुत ही अशुभ माने जाते हैं। कहा जाता है कि जिस घर में मकड़ी के जाले होते हैं, ऐसे घर में माँ लक्ष्मी कभी प्रवेश नहीं करती। खाली चीजें ना देखे। दोस्तों, सुबह उठने के बाद खाली बर्तन और खाली बटुआ नहीं देखना चाहिए। इन चीजों को देखने से आपकी किस्मत रूठ जाती है। सुबह भूल से भी घर के अंदर की खाली चीजें ना देखे। लड़ाई झगड़े। दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात है, सुबह उठने के बाद कभी लड़ाई झगड़े ना देखे। सुबह सुबह लड़ाई झगड़े देखने से घर में गरीबी आती है। इसलिए आप अपने दिन की शुरुआत एक मुस्कान से करें, दूसरों के साथ मीठी भाषा में बातें करें। अगर सुबह सुबह ही आप किसी के साथ झगड़ा करते हैं या फिर दूसरों के झगड़े में हस्तक्षेप करने की कोशिश करते हैं तो इसका असर आपके जीवन पर पड़ सकता है। इसलिए सुबह सुबह लड़ाई झगड़े ना देखें। तो दोस्तों, ये थी वो बातें जो सुबह उठने के बाद नहीं देखनी चाहिए। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इसी तरह की जानकारी वाले वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।